हेलो स्टूडेंट्स, मैं चंद्र प्रकाश सोलंकी आपका apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास के अंदर हमने न्यूमेरिकल्स किए थे और आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट तो है ही है, साथ में बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और उस टॉपिक का नाम है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन ये है नया टॉपिक, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। क्या होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, <clears throat> समझते हैं इस घटना को। इसके लिए हमें एक डायग्राम बनाना पड़ेगा ताकि हम इसको अच्छे से समझ सकें। ये हमने एक इंटरफेस बनाया है। आ, इसका मीनिंग ये है कि इसके ऊपर जो है वो कोई और माध्यम है और नीचे जो है वो कोई और माध्यम है। ये दोनों माध्यमों को काटने वाली या अलग करने वाली एक, एक सतह है, ठीक है। अभी मान लीजिए, देखिए ये कोई और माध्यम है तो ये को-, कोई और माध्यम है। मैं मानता हूँ भाई एक प्रकाश किरण इधर से उस तरफ जा रही है तो ये माध्यम नंबर एक हो गया, इसका मा-, इसका मैं माध्यम नंबर दो बोल देता हूँ, ठीक है। इसको हम माध्यम नंबर एक कह देंगे। ये जो है वो है मा-, माध्यम एक और ये जो हो जाएगा वो है माध्यम दो। अब, अब रिफ्रैक्शन के लिए ये भी तो पता होना चाहिए एक, अ, क्या कहते हैं, स-, सघन कौन सा है और विरल कौन सा है। तो हम अभी इसको सघन मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं अभी ये विरल माध्यम है। तो ये माध्यम जो है वो है सघन और ये माध्यम है विरल, क्योंकि कुछ ना कुछ तो मानना ही है हमें, एक सघन और एक विरल तो होना ही है। मान लीजिए एक सघन माध्यम है और एक ये विरल माध्यम। अब यहाँ से प्रकाश किरणें इस तरफ से इस तरफ जा रही है तो मैं तीन चार रिफ्रैक्शन कराने हैं, तो मैं इसके लिए मैं पहले से ही वो जगह डिसाइड कर लेता हूँ हम कहाँ कहाँ पे रिफ्रैक्शन, अ, क्या कह सकते हैं, अपवर्तन करेंगे।
यहाँ पे कर लेंगे अपवर्तन। ये चार जगह है जहाँ पर हम अपवर्तन कर देंगे। तो पहले से हमने जगह डिसाइड कर ली। हाँ, चारों के अंदर प्रकाश एक सेम माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहा है, वो हमें दिख रहा है। ठीक है, चारों के अंदर प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहा है। अब सबसे पहले यहाँ पर तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, हम जो है अभी जो छोटे आपतन कोण पर जो है प्रकाश को आपतित कर रहे हैं यहाँ पर, और धीरे-धीरे हम आपतन कोण को बढ़ाने वाले हैं, ये हम करने वाले हैं। यहाँ पर मैं कम आपतन कोण पर आपतित कर रहा हूँ प्रकाश किरण को, फिर अगली बार मैं बड़े आपतन कोण पर, हो एक ही जगह पर रहा है पर हम अलग-अलग सिचुएशन के लिए दिखा रहे हैं। अब थोड़ा आपतन कोण इस जगह पर मैं बढ़ा दूंगा और बढ़ाता जाऊंगा, बढ़ाता जाऊंगा, ऐसे हमने कई प्रयोग करेंगे। फिर एक और जगह बढ़ा दिया, फिर और बढ़ा देंगे। तो ये हमने चार कंडीशन इसी वजह से ली है कि हम आपतन कोण को बढ़ाते हुए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्या होगा जब हम आपतन कोण धीरे-धीरे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर प्रकाश किरण को आपतित करते हैं छोटे आपतन कोण के लिए। ये एक प्रकाश किरण यहाँ पर आपतित हुई है, ठीक है, और यहाँ पर आपतन कोण आप देख रहे होंगे अभी बहुत ही छोटा आई, इसको I one कह दूंगा क्योंकि आपको मालूम है हमको कई बार, अम, आपतित करानी है प्रकाश किरण को, तो एक बार I one, अगली बार आई टू, इस तरीके से हम करते जाएंगे। अब आपको मालूम है ये प्रकाश किरण जा रही है सघन से विरल माध्यम में, और सबको मालूम है सघन से विरल माध्यम में जाएगी तो वो अपने कह सकते हैं कि अभिलंब से दूर हटते हुए जाएगी। मतलब इसको ऐसे जाना चाहिए था, परंतु ऐसे ना जाकर अभिलंब से दूर हटते हुए ऐसे जाएगी। मतलब आप कह सकते हो कि I one से बड़ा कोण बनाते हुए जाएगी, जो अपवर्तन कोण होगा वो आपतन कोण से बड़ा होगा, ये चीज़ हम जानते हैं।
कुछ इस तरीके से, थोड़ा कोण बड़ा बनाते हुए इधर चली जाएगी, I one से बड़ा ही बनेगा कोण। तो ये हो गया कोण आर वन जो I one से बड़ा है। मतलब अगर कहें कि अगर I one तीस है तो ये पैंतालीस है, कुछ ज़्यादा है, ये चीज़ हम समझते हैं और क्यों है इसका हम, हमें जानकारी है। अब हम क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट कंडीशन में हम थोड़ा बड़े कोण पर आपतन, आपतित कर रहे हैं प्रकाश किरण को, थोड़े और बड़े कोण पर आपतित कीजिए इसके अंदर। ये देखिए अब की बार कुछ बड़े कोण पर आई है प्रकाश किरण, पहले से कुछ बड़े कोण पर है। अब की बार जो कोण है कुछ नया कोण है, I one से बड़ा, नाम दिया मैंने उसको आई टू। अब क्या होगा, अपवर्तित किरण और बड़े कोण पर, मतलब पहले से भी बड़े कोण पर अप, क्या नाम है, अपवर्तन कोण पर आप अपवर्तित होगी, तो पहले से भी बड़ा कोण हो जाएगा। यहाँ पर पहले यहाँ था, अब की बार कुछ ऐसे कोण बन जाएगा इस तरीके से। ये जो है उस वाले को देता हूँ मैं are to. समझ में आ गया, क्योंकि ये वाला कोण तो इससे भी बड़ा बनने वाला है और पहले से वाले, पहले वाले से भी बड़ा बनेगा, ये भी आप जानते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट कंडीशन में हम धीरे धीरे ये काम कर रहे हैं, हमने ये दो ही नहीं किए, हमने इसमें बहुत से, इस बीच में हमने बहुत से, आप कह सकते हो कि हर एक डिग्री के लिए हमने आपतित की है प्रकाश किरण को और ऐसे हमने कोण बढ़ाया है और धीरे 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 हम और बढ़ा रहे हैं, आई टू को हम धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं और एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। अब की बार आपको मालूम है कि आई टू थोड़ा थोड़ा और बढ़ाते जाएंगे तो एक कंडीशन ऐसी आएगी जब ये अपवर्तित किरण जो है वो इस कह सकते हैं जो ये दो माध्यमों को अलग करने वाला समतल है इसके एकदम समांतर हो जाएगी। ऐसा हो सकता है। वो वाली कंडीशन अब मैं बना रहा हूँ क्योंकि आपको मालूम है धीरे धीरे ये करते जाएंगे, एक कंडीशन ऐसी आएगी ही आएगी, है ना। तो ये वाली कंडीशन अब की बार थोड़ा और कोण बढ़ाया, आपतन कोण, ये मैंने आपतन कोण थोड़ा और बढ़ा दिया इस बार। <clears throat> तो इस बार आपतन कोण इतना बढ़ाया, तो ये जैसे मान लीजिए इसको मैं I three कह देता हूँ इस बार, और अब की बार ये ऐसा बढ़ा, ऐसे बढ़ाया ताकि इस बार जो है ये जो प्रकाश किरण है वो ऐसे हो गई।
ये इस तरफ से इस तरफ आ गई, मतलब जो अलग करने वाली दो माध्यमों को अलग करने वाला जो सतह है उसके क्या हो गई, एकदम समांतर हो गई, उसके अलावा हो गई। मतलब कि कहने का मतलब है जो अपवर्तन कोण हो गया वो कितना हो गया, 90 डिग्री। ये आप देख पा रहे हैं। तो ये एक स्पेशल कोण है, एक ऐसा आपतन कोण हुआ, एक ऐसा स्पेशल आपतन कोण हुआ जिस पर अपवर्तित किरण जो है न तो आप कह सकते हो ऊपर वाले माध्यम में है, न ही आप कह सकते हो नीचे वाले माध्यम के अंदर है। तो ये एक स्पेशल केस है। तो इस वाले एंगल को, जिस एंगल पर ये हुआ है, जिस आपतन कोण पर ये हुआ है, उस आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहते हैं, आई सी से व्यक्त करते हैं। जिस आपतन कोण पर अपवर्तित किरण इंटरफेस के या दो माध्यमों को अलग करने वाली सतह के समांतर हो जाती है या फिर अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है, उस आपतन कोण को हम क्रांतिक कोण कहते हैं। बहुत आसान सी परिभाषा है क्रांतिक कोण की, समझ गए हम, ठीक है। और आपको मालूम है ये इसके 90 होने से पहले ही, ये इसके 90 होने से पहले ये 90 होगा, बिकॉज ये है, ये हो रहा है, देखिए, देख, आपको मालूम है ये तो बढ़ता है और इससे ये एडवांस ही बढ़ने लग जाता है। कहने का मतलब ये देखिए यहाँ पर ये 30 था तो यहाँ 45 हो गया, यहाँ पर इसको 45 किया तो ये मान लीजिए 60 हो गया, यहाँ पर मान लीजिए इसको 60 किया तो ये 90 हो जाएगा, मतलब इसके 90 होने से पहले ये 90 हो जाएगा, है ना। तो ये कंडीशन संभव है, ये 90 आना इसके, इस केस में संभव है, और इसके 90 होने से पहले ही, इसमें 90 होने से पहले ही इसका 90 हो जाना संभव है, क्योंकि ये एक कदम आगे रहता है कोण के अंदर, कोण बनाने के अंदर। ठीक है, क्रांति कोण समझ गई। चलो यहाँ तक की घटना समझ में आ गई। जो जादू जो है वो नेक्स्ट कंडीशन में है कि अब क्या होगा। अभी इसके लिए और भाई यहाँ से यहाँ तक का केस हम समझ गए, प्रकाश किरण को हम यहाँ से इस तरीके तक मोड़ दिया और अपवर्तन हमने देख लिया इस तरीके से, ये इस तरीके से मुड़ गई। अब क्या होगा, अब इसको अगर और बड़े आपतन कोण पर अगर डाला जाए तब इस कंडीशन में क्या हमें देखने को मिलेगा। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि इसको ऐसे बढ़ाने के साथ साथ ये ऐसे बढ़ गई, इसको हमने ऐसे बढ़ाया आपतन कोण को तो अपवर्तन कोण कुछ इस तरीके से बढ़ गया। अब और इसको ऐसे कर देंगे तो आपको मालूम है अब इसके लिए कोई जगह नहीं है, अब ये नीचे आ जाएगा और नीचे आना कोई सामान्य बात नहीं है। वापस इस, ये इस तरफ मुड़ जाना अब कोई सामान्य बात नहीं, क्योंकि इस तरफ मुड़ जाने पर वो उसी माध्यम में लौट आई जिस माध्यम में वो आपतित हुई थी।
तो इस माध्य ऐसे हो जाना को हम अपवर्तन तो कैसे कह सकते हैं? अपवर्तन की घटना में एक माध्यम से जाती है, दूसरे माध्यम में प्रवेश कर जाती है। इस कंडीशन को हम अपवर्तन, पूर्ण रूप से अपवर्तन तो कह नहीं सकते। हाँ, हो अपवर्तन के कारण ही रहा है, हो अपवर्तन के कारण ही रहा है, बट अब जब ये इस माध्यम में आ गया तो अपवर्तन की परिभाषा ही डिस्टर्ब हो गई। तो इस नई घटना को हम अपवर्तन नहीं कहकर हम बोलते हैं ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। परावर्तन इसलिए बोला क्योंकि परिभाषा जब वापस उसी माध्यम में आ जाती है तो परिभाषा अनुसार वो परावर्तन होता है। तो ये एक नए तरह का परावर्तन है, तो इसलिए सिर्फ परावर्तन नहीं बोलेंगे, इसको बोलते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसमें अपवर्तन की भी घटना का समावेश है और परावर्तन की घटना का भी समावेश है। ये दोनों मिक्स हो जाते हैं इसके अंदर। अपवर्तन के कारण हुआ है, क्या हुआ है? परावर्तन हुआ है, तो इसलिए इसको बोलते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो देखते हैं क्या होगा अगर थोड़े से बड़े कोण पर आपतित करें तो। एक और नई घटना आपको यहाँ पर मिलेगी, वापस तो आएगा ही आएगा, इस, इस माध्यम में तो आ ही रहा है। एक और अच्छी चीज़ समझ में आएगी यहाँ पर। अब थोड़ा सा और बड़ा कोण देख लीजिए भैया, ये थोड़े से बड़े कोण पर आई थ्री से भी ज़्यादा कोण, मतलब क्रांतिक कोण से भी ज़्यादा कोण, ये है आई फोर। और इसकी स्पेशलिटी ये है, ये क्रांतिक कोण से ज़्यादा है। अब जब क्रांतिक कोण से ज़्यादा वाला हो गया, अब क्रांतिक कोण वो कोण जिस पर प्रकाश किरण ऐसी हो जाती है, अब इससे भी ज़्यादा कोण प्राप्त कर दिया तो अब क्या होगा? अब आपको मालूम है ये इसी माध्यम में प्रवेश कर जाएगी, जिस माध्यम में आई थी ये थोड़ा और मुड़ेगी तो इसी माध्यम में आगे हो जाएगा इसका। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से, ये ऐसे हो जाएगा इसका परावर्तन, और ये एक कोण बनाएगा इधर। अब एक चीज़ और समझने वाली है और जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि हमने अभी ये जो आई फोर बनाया वो आई सी से थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ाया, कुछ ही बढ़ाया। तो आपको मालूम है अगर हम इसको थोड़ा थोड़ा इधर बढ़ाते रहते हैं तो ये भी थोड़ा थोड़ा ऐसे घूमता रहता है, है ना। तो इसको थोड़ा बढ़ाने के साथ साथ ये तो थोड़ा सा ही यहाँ पर ही आ जाना चाहिए था, मतलब ये इधर ही आ जाना चाहिए था बस, या फिर इधर आ जाना चाहिए था। भाई हमने इस कोण को थोड़ा सा बढ़ाया तो अंदर आने के साथ साथ ये तो बस इतना ही काफ़ी था, या फिर थोड़ा और बढ़ा दो इतना ही काफ़ी था, इतना कैसे बढ़ा दिया मैंने, है ना। तो अब आप है ना, जब ये प्रकाश किरण इस माध्यम में आ जाती है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन शुरू हो जाता है ना, तो वो आप अपवर्तन वाला केस छोड़ दो।
ठीक है नहीं है? जब पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है तो उस केस में परावर्तन के नियम लगते हैं वहां पर। वो जो परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है उसमें परावर्तन के नियम जरूर लगते हैं, मतलब आई बराबर आर। तो कहने का मतलब जितना कोण ये है उतना कोण ही ये होगा, मतलब अब, अब वो अपवर्तन की वजह से रहा है, पर जब पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो रहा, हो पा रहा उस केस में ये आपतन कोण और ये वाला जो कोण है ये दोनों के दोनों आपस में बराबर रहते हैं, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इसके यूं बढ़ने के साथ साथ ये तो, ये तो यूं हो गया, अब इसके थोड़ा सा ही उसको बढ़ा दो तो थोड़ा सा ही बढ़ाने के साथ साथ ये यहाँ से डायरेक्ट गायब होकर सीधे यहाँ आएगी, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये नहीं चलेगी, डायरेक्ट थोड़ा सा इसको और बढ़ाया, सीधे यहाँ से गायब होकर सीधे यहाँ पर आ जाएगी। और कैसे आएगी, इतने कोण के बराबर कोण होना चाहिए, मतलब ये आई फोर होना चाहिए। ये एक और स्पेशल, अ, यहाँ पे कह सकते हैं घटना है यहाँ पर ये। और अब इसमें जो है, अब आप देखिए आपतित किरण के साथ क्या हुआ है। आपतित किरण जो है इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक ऐसे घूम गई। और अब आप एक और बात देखें कि यहाँ से यहाँ तक हो गया, इसका तो हमने पूरा केस देख लिया, जैसे यहाँ से यहाँ तक घूमी तब तक तो हमने केस देख लिया कि ये अपवर्तित किरण जो है ऐसे सीधा और फिर यहाँ से जंप करके सीधा ऐसे। अब हम देखना चाह रहे हैं कि अगर ये प्रकाश किरण और बड़े कोण पर आपतित हो रही है अब क्या होगा, है ना। तो अब अगर मान लीजिए कुछ और बड़े कोण पर, जैसे यहाँ से यहाँ तक के लिए तो हमने हिसाब देख लिया, यहाँ से यहाँ तक का हिसाब कुछ इस तरीके से, सीधा यहाँ से यहाँ तक। अब और देखिए बढ़ रहा है प्रकाश, अ, क्या नाम है, आपतन कोण और बढ़ रहा है, जैसे आपतन कोण ये हो गया, अब आपतन कोण ये हो गया तो आपको मालूम है परावर्तन, क्योंकि अब ये क्रांति कोण सब ज़्यादा ज़्यादा कोण है, तो आपको मालूम है ये जितना कोण है उतना का उतना कोण के साथ बनाते हुए ये इस तरीके से रवाना हो जाएगी। फिर और बड़ा कोण बनाइए तो ये और बड़ा कोण बन रहा है, ये भी आप क्रांति कोण से बड़ा है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, और जितना बड़ा कोण है उतना ही बड़ा बना, बना के ये रवाना हो जाएगी। और बड़ा कोण बनाइए, ये देखिए, और बड़ा कोण बनाइए इसके साथ, ये भी बड़ा कोण बना के ऐसे रवाना हो जाएगी। आप जब समझ गए होंगे ये कैसी घटना है। तो फाइनली हुआ क्या है, अब पूरा केस देख लिया मैंने, यहाँ से यहाँ, अब नब्बे से बड़ा आपतन कोण नहीं हो सकता, पूरे नब्बे तक का हिसाब कर लिया। अब पूरे नब्बे तक के हिसाब में ये अपवर्तित किरण इधर से इधर, फिर सीधा जंप करके इधर और फिर इधर ऐसे। तो मतलब यहाँ क्या, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कभी मैंने देखी नहीं प्रकाश किरण का आना, तो इसका मीनिंग है यहाँ पर कोई भी प्रकाश किरण नहीं आएगी, इस क्षेत्र के अंदर कोई भी प्रकाश किरण नहीं आएगी। कौन सी वाली, जो ये वाली यूं तो होगी, पर ये वाली जो तीव्रता है, ये जो तीव्रता यहाँ पर आई, उस तीव्रता का कोई भी भाग, कोई भी अंश यहाँ पर आपको प्राप्त नहीं होगा इस क्षेत्र के अंदर।
इसमें प्राप्त हो जाएगा, यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा, ठीक है कि नहीं है। और थोड़े से इस क्षेत्र में प्राप्त नहीं होगा, बिकॉज आपको मालूम है अगर आप एक डिग्री कोण बनाते हो तो यहाँ पर मतलब पॉइंट एक डिग्री भी बनाते हो तो यहाँ पर क्या नाम है एक डिग्री बनेगा, कुछ ज़्यादा बनेगा। तो स्टार्ट में जरा सा एक क्षेत्र रीजन रहता है जिसमें यहाँ पर तीव्रता नहीं मिलेगी, और यहाँ पर एक बड़ा क्षेत्र रहता है जिसमें तीव्रता नहीं मिलेगी, क्योंकि आप समझ गए होंगे, क्योंकि इसके ऐसे बढ़ने के साथ ये इस तरीके से बढ़कर सीधा यहाँ से यहाँ और फिर यूँ चलता है। तो ये मैंने पूरी तरीके से यहाँ से यहाँ पूरा आपको घुमा दिया है और इससे समझा दिया है कि कैसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो पाएगा इसके अंदर। ओके, तो ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन की पूरी घटना हमने इसमें समझ ली और पूरी तरीके से क्या होगा। अब एक और बात जो है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट घटना इसलिए कहता हूँ क्योंकि इस घटना के अंदर जो क्या कह सकते हैं ऊर्जा की जो क्षति है जो कि हर एक घटना के अंदर होती है, पर इस घटना में बाकी घटनाओं की तुलना में ऊर्जा की हानि बहुत ही कम होती है, बहुत ही कम। तो लेटेस्ट टेक्निक जो चल रही है उन लेटेस्ट टेक्निक्स के अंदर इसका यूज़ ज़्यादा करते हैं बिकॉज ऊर्जा की हानि इसके अंदर कम होती है। अब मैं आपको समझाऊंगा कैसे ऊर्जा की हानि इसमें कम होती है। उसके लिए आप एक एग्जाम्पल लीजिए, एक एग्जाम्पल से समझेंगे अपन। वो कुछ इस तरीके से, मान लीजिए यहाँ पर 100 प्रकाश किरणें जा रही हैं, यहाँ पर इसे 100 प्रकाश किरणों का हिसाब करता हूँ, यहाँ से 100 प्रकाश किरणें आपतित हो रही है, एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ। और मान लीजिए 100 में से जो है 80 जो है वो अपवर्तन होना हो था उसका, 15 जो है उनका परावर्तन होना था, और बाकी जो बच गई 5 है उनका अवशोषण होना था। अवशोषण के लिए, क्योंकि आपको मालूम है कोई भी प्रकाश किरण आपतित होती है तो उसमें वहाँ पर उसमें कुछ पोर्शन का कुछ अंश अपवर्तन हो अपवर्तित होता है, कुछ अंश परावर्तित होता है और कुछ अंश अवशोषित होता है। अब माध्यमों को देखकर जैसे मान लो परावर्तक सतह है तो ज़्यादा अंश परावर्तित होगा, दोनों पारदर्शी सतह है, ये दोनों पारदर्शी माध्यम है तो उस केस में अपवर्तन ज़्यादा होगा। ये आप चीज़ समझते हैं। तो यहाँ पर वही अपवर्तन वाली घटना, इसलिए मैंने 80 अपवर्तन का लिया है क्योंकि ये दोनों पारदर्शी माध्यम है। अपवर्तन होना था क्योंकि वो तो करती क्रांति कोण ज़्यादा था इस वजह से वापस आ गया, ये अलग बात है। बाकी ये तो था अपवर्तन की घटना वाला इस केस था, ठीक है। तो मान लीजिए इस केस में बात करूं जैसे 80 आएगी, इस केस में बात करूं समझीजिए समझ सॉरी 100 आएगी, 100 80 अपवर्तित हो गई, अब वो बाकी वाली 15 परावर्तन होगा उसका, आई वन बराबर बना, आई वन के बराबर बनाते हुए ऐसे निकल जाएगी। इसमें सौ आएगी, अस्सी इधर, और वो पाँच अवशोषण का तो आपको मालूम ही है, अस्सी इधर, फिर जो बच गई, सॉरी वो पंद्रह जो है वो परावर्तित होगी आई टू के बराबर कोण बनाते हुए, और पाँच अवशोषण, सौ इधर, अस्सी इधर, पंद्रह इधर आई थ्री के बराबर और पाँच अवशोषित। यहाँ पर देखिए इन दोनों, इन तीनों ही सॉरी तीनों ही केस में आपको इधर मिली अस्सी, इधर मिली अस्सी, इधर मिली अस्सी, आ सौ रही थी आपको मिल इधर अस्सी ही रही थी। इस वाले केस में देखिए सौ जा रही है, उन अस्सी का क्या होना था अपवर्तन। अब क्योंकि ये जो सौ आई थी, जो जिनका अस्सी का अपवर्तन होना था, वो सारी की सारी देख रही है कि हमारा तो क्रांति कोण से बड़ा आपतन कोण है, तो अस्सी की अस्सी अपवर्तित नहीं होगी, उनका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाएगा, और उनका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाने के कारण वो ऐसे सीधा ऐसे लौट जाएगी। ये उन अस्सी का हिसाब है, जिनका अपवर्तन होना था उनका हिसाब है, क्योंकि अपवर्तन होता परंतु क्रांति कोण से ज्यादा है, इसलिए वो अस्सी कहाँ गई, ये रही, ये रही अस्सी, वो समझ गए होंगे। अब जिन पंद्रह का जिनका परावर्तन होना है, तो आपको मालूम है परावर्तन जिनका होना है वो इधर आएगी और सिर्फ परावर्तन सोचना है, ये आएगी ये आपतन कोण और उतना को उतना कोण बना के परावर्तित होगी। आपको नहीं लगता वो अस्सी के डायरेक्शन में चली गई, पंद्रह कितना हो गया नाइन्टी फाइव। इस केस में तीव्रता क्या मिल रही है इस दिशा में अस्सी, इसमें भी अस्सी, इसमें भी अस्सी, इसमें नाइन्टी फाइव। तो देख लीजिए जो ऊर्जा की क्षति है वो कितनी कम हुई है। और थोड़ा सा हम इसको और बढ़िया कर सकते हैं, कैसे, ये जो सतह है उस सतह को हम थोड़ी ऐसी सतह लेंगे जो कम अवशोषक सतह है, है ना, कम अवशोषण करती हो, ऐसी सतह ले लेंगे। तो ऐसी सतह ले लेंगे तो पांच की जगह पर एक प्रकाश किरण को अवशोषित करेगी, दो कोई करेगी, तो हम इसको पंचानवे से भी बड़ा बना सकते हैं, पंचानवे से भी, है ना, नाइन्टी एट कर सकते हैं, नाइन्टी नाइन तक हम कर सकते हैं इसको। तो देखिए इस घटना के अंदर जो है हमने तीव्रता बढ़ा दी, मतलब आ, कह सकते हैं आउटलेट बढ़ा दिया, आ, जो तीव्रता बाहर निकलेगी उसकी हमने पहले की तुलना में तीव्रता बढ़ा दी है, ऊर्जा जो है क्षति कम हो रही है उसकी, ऐसा हमने काम कर दिया है। मतलब इस पूर्ण आंतरिक परावर्तन में ऐसी घटना अपने आप हो रही है, तो इसीलिए हम इसका, इस टेक्निक का इस्तेमाल बहुत ही जगह पर करते हैं, ठीक है ना। और हम पढ़ेंगे भी कहाँ कहाँ पर होता है इसके बारे में भी पढ़ेंगे, पर अब आपको पता चल गया ना कि ये चीज़ क्या चीज़ है, ठीक है।
ओके, अब हम नेक्स्ट जो है वो देखेंगे कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अंदर जो नेसेसरी कंडीशन है, जो आवश्यक शर्तें हैं, वो क्या है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की आवश्यक शर्तें, मतलब जिन शर्तों का पालन हो तभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा, उन शर्तों को समझते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम देखें कि अगर ये सघन ना होकर विरल होता और ये विरल ना होकर सघन होता, होने को तो कोई भी माध्यम कैसा भी हो सकता है। तो अब आप ये सोचो, अगर ये विरल और ये सघन है तब क्या पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना हो सकती है क्या? तो देख लेते हैं इसके अंदर। यहाँ पर देखा, जब सघन से विरल होता है, सॉरी विरल से सघन, ये विरल है ये सघन है, तो आपको मालूम है अगर ये I one कौन होता तो यहाँ पर आर वन होता, परंतु वो आर वन छोटा होता I one से। जब ये विरल से सघन है तो ये अभिलंब से दूर नहीं हटती, अभिलंब के पास जाती है, मतलब आर वन छोटा बनता है हमेशा I one से, आर वन छोटा है I one से। इस केस में भी जब होगा तो ये इधर जाएगी, पर are to जो है छोटा होगा आई टू से, है ना, कभी भी संभव ही नहीं है। ये नब्बे आएगा उससे पहले ये नब्बे हो जाएगा, ये नब्बे आएगा उससे पहले ये नब्बे होगा, और इसके नब्बे हो जाने पर जब तक ये नब्बे होगा ही नहीं, ये कम रहेगा। तो आप समझिए ये तो पूरा आपतन कोण आपने पूरा जीरो से नब्बे पूरा कवर कर लिया, परंतु ये कंडीशन आपको मिलेगी नहीं, यही कंडीशन नहीं मिलेगी कभी। इस जब ये विरल से सघन माध्यम में प्रवेश कर रही हो तो ये कंडीशन आपको कभी मिलेगी नहीं, क्योंकि इसका ये पूरा नब्बे हो जाएगा परंतु ये नब्बे नहीं हो पाएगा, क्योंकि इस कंडीशन में अगर आपका ये पैंतालीस है तो ये तीस है, है ना। ये अगर आपके, अ, कह सकते हैं साठ है तो ये आपके पचासी है, ये आपके सत्तर, सत्तर हो जाएगा तो ये साठ रहेगा, ये आपके अस्सी हो जाएगा तो ये आपके सत्तर रहेगा, ये आपके नब्बे हो जाएगा तो ये आपके अस्सी ही रहेगा। तो नब्बे के बाद में तो आपतन कोण और बढ़ा ही नहीं सकते। तो मतलब आपने नब्बे तक की पूरी कहानी कर ली, यहाँ से यहाँ तक पूरा आपतन कोण नब्बे कर दिया, परंतु ये कहाँ से कहाँ तक आया, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आ गया बस। इसके बाद में हम इससे नब्बे से आगे बढ़ा नहीं सकते, तो इसको अस्सी से आगे बढ़ना ही नहीं है। तो कभी भी यही कंडीशन नहीं आएगी, क्रांति कोण ही नहीं मिलेगा उस केस में, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना संभव ही नहीं है। तो पहली नेसेसरी कंडीशन, आवश्यक शर्त ये है जो होने पर ही पूर्ण आंतरिक परावर्तन घटना का स-, होना संभव है, वो ये है कि प्रकाश किरण कहाँ से कहाँ जाए, हमेशा सघन से विरल माध्यम में जाए। तो पहली जो नेसेसरी कंडीशन है, प्रकाश किरण सघन से विरल माध्यम में में जा रही है, ऐसा घटना हो कि वो सघन से विरल माध्यम में जा रही हो, उसकी टेंडेंसी ऐसी हो सघन से विरल में जा रही, पहली कंडीशन है। अब आप देखेंगे कि जब सघन से विरल, देखो ये सघन से विरल, पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ क्या? नहीं। सघन से विरल जा रही, पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ क्या? नहीं। सघन से विरल, पूर्ण आंतरिक परावर्तन नहीं। तो फिर ये शर्त गलत है क्या कि जब सघन से विरल जा रही है तब पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा? शर्त गलत नहीं है, पर इस शर्त के साथ एक और शर्त का होना जरूरी है कि वो सघन से विरल तक जाए, साथ में आपतन कोण जो है हमेशा जो है, अ, क्या कह सकते हैं, बड़ा हो क्रांति कोण से, क्योंकि ये तब तक नहीं होगा जब तक आपका जो ये कोण जो होगा आपतन कोण वो क्रांति कोण से बड़ा नहीं होगा। इस कंडीशन में वही ना, सघन से विरल पर इस कंडीशन में ही पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ है, इन तीनों में नहीं, क्योंकि इन तीनों में जो है क्रांति कोण से छोटे कोण थे और क्रांति कोण से बड़े कोण होंगे तभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। तो सघन से विरल के साथ में ये दूसरी कंडीशन भी होना आवश्यक है, आपतन कोण सदैव क्रांति कोण से बड़ा हो। तो ये आवश्यक शर्त थी जिनका पालन होने पर ही हम कह सकते हैं कि उस केस में जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। तो ये दो आवश्यक शर्त हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन के होने की, इसमें एक भी गड़बड़ है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन नहीं होगा।
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.